2019 में हुआ क्या, किसने किसको दोका दिया? अजित पवार जी ने इस बात को माना कि महाराष्ट में स्टेबल गवर्मेंट देंगे, बीजेपी और एंसीपी साथ में आएंगे, और वन फाइन मॉर्निंग पवार साप पीछे हड़ गए, उस समय अजित पवार ने कहा कि इतने आगे जाने के बाद मैं वापिस नहीं आ स अपोजिशन यूनिटी की जब बात चल रही थी, तो शारत पवार जी थोड़ा गौद फादर काइंड ओफ रोल में थे, लेकिन अब उनके स्वास्त के कारण वो थोड़ा बैक सीट ले रहे हैं, तो न्सीपी का क्या वजूद है उस यूनिटी में? आप शारत पवार जी को जानते नहीं है, अपोजिशन यूनिटी को ड्राइव करने वाले पवार साब ही है, सारी अपोजिशन पार्टी जो एक दूसरे का मूँ भी नहीं देख सकती, ऐसे लोगों को भी एक दूसरे के सामने बैठाने की, जो एक शमता है, वो पवार साब